चौहत्तर वर्षीय बुजुर्ग के सामने खड़ी थी नंगी महिला। एक लाइन का सुन करके निहितार्थ मत निकालिएगा, आप भी फंस सकते हैं और एक बड़ा अपराध इस तरह का है जिसके बारे में बताने जा रहा हूं। फंस गए वरिष्ठ नागरिक, इस प्रकार का अपराध प्रदेश में पहली बार घटित हुआ है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। बहुत से लोग एक लाइन देख लेंगे थंबनेल और उसके बाद कहेंगे साहब ये सब क्या वीडियो कर रहे हैं, ये आपका स्तर है क्या। बुजुर्ग व्यक्ति के सामने कोई रास्ता नहीं दिखा। मान सम्मान बचाने के लिए उन्होंने वह सब कुछ किया जो सामने वाला कर, कहता रहा और इन्होंने पालन किया। फिर अपना अकाउंट पूरी तौर पर खाली कर दिए, अकाउंट में नहीं रह गया एक भी पैसा, रात की नींद हो गई गायब। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, विनम्रता के साथ हमारा नमस्कार। मैं उत्तर प्रदेश के गाजीपुर का रहने वाला हूं। गाजीपुर हमारा गृह जनपद है। आ, हमारा आ, Brajbhushan Markandey के नाम से ही फेसबुक अकाउंट भी है। तो दोस्तों, यह बताने का यह मतलब रहा कि बहुत से लोग नहीं जानते हैं, रोज़ आ, कुछ कमेंट इस तरह के आते रहते हैं, सर आप अपने बारे में बताइए। तो फिर क्या हुआ, नई नई मोबाइल लिया था साहब ने और मोबाइल बच्चों ने दे दिया कि पापा देखेंगे, कुछ इसी में व्यस्त रहेंगे, कुछ वीडियो कॉलिंग से भी हम पापा को देख सकेंगे। बच्चे बाहर रहते थे तो पापा का जैसे ही नया मोबाइल आया वैसे ही अब पता नहीं कैसे पता लग गया कि नई मोबाइल इनके पास है और वीडियो कॉलिंग वगैरह सीख रहे हैं। फिर क्या था, आ, आया फ्रेंड रिक्वेस्ट और फिर आ, उसके बाद वीडियो कॉल आ गया। सामने एक सुंदर सी लड़की थी और उसने कपड़े निकाले, नंगी हो गई। कुछ सेकंड देखा होगा, उसके बाद उन्होंने काट दिया। शायद यह इस प्रकार का आभास उन्हें था कि ऐसे वीडियो कॉल आते रहते हैं और आते हैं तो लोग फंसा देते हैं, इसलिए डर के मारे उन्होंने कुछ सेकंड में ही काट दिया था। अब क्या हुआ, एक घंटे बाद एक फ़ोन आता है जिसमें वीडियो कॉलिंग में सामने एक पुलिस का अधिकारी दिखता है, IPS अफसर है और देखने में ही लग रहा था, चूँकि वरिष्ठ नागरिक पढ़े लिखे थे, उन्होंने जान लिया कि यह तो कोई IPS अफसर है, हमने इनको देखा है कभी, यह हमारे यहाँ क्यों फ़ोन करेंगे। IPS अफसर ने कहा कि लड़कियों से बात करते हो, लड़कियों का नग्न फोटो और वीडियो देखते हो, फंसा दूंगा, जेल में सड़ जाओगे, जमानत नहीं होगी, इस उम्र में तुम्हें शर्म नहीं लग रही है इस तरह का करते हुए। तो दोस्तों, अब यह तो काफ़ी हड़क गए, हार्ट अटैक भी हो सकता है ऐसे मामले में। सबसे बड़ा संकट यही होता है जहाँ व्यक्ति की प्रतिष्ठा दाव पर लगती है। उससे बड़ा कोई धन शोक सह लेगा और भी मृत्यु शोक सह लेगा, लेकिन प्रतिष्ठा अगर दाव पर लगेगी तो इस मामले में उसे अटैक आ सकता है।
यह है डीप फेक इसे कहते हैं, और यह एक प्रकार का fraud है एआई के माध्यम से। हम इसके बारे में बताएंगे। यह मामला है गाजियाबाद का, जो देश की राजधानी दिल्ली के काफ़ी करीब है। वहाँ एक चौहत्तर वर्षीय बुजुर्ग नागरिक के फेसबुक पर एक महिला का वीडियो कॉल आता है और वह लड़की थी, नग्नावस्था में आती है, जिसे हमने बताया। और फिर बेचारे ऐसे ही कर रहे हैं, सोच रहे हैं, तब तक आ गया पुलिस अधिकारी का फ़ोन और उसने काफ़ी हड़काया। हड़काने के बाद उसने अपना अकाउंट दिया और कहा कि चुपचाप इस अकाउंट में पैसे भेजते जाओ, जितना पैसा है। उन्होंने मांग किया। इनके पास जो पैसे थे लगभग चौहत्तर पचहत्तर हज़ार रुपया इन्होंने भेजा और भेजने के बाद फिर और भी पैसे की मांग की जाती रही। रात की नींद हराम हुई, नींद की दवा खाया, बीपी की दवा खाया और उस पुलिस अधिकारी के हड़काने से यह इतने तनाव में थे कि कभी भी इनके साथ कुछ हो सकता था। और भी पैसा मांगा तो उन्होंने अपनी लड़की से कहा, यह एक प्रकार का एआई यानी artificial intelligence से fraud का जो केस हुआ है उत्तर प्रदेश में पहली बार हुआ है। जैसे मैं हूँ, मेरा मेरा भी हम लगेगा कि ब्रजभूषण दुबे ही फ़ोन कर रहे हैं सीधे सीधे, और इसी आवाज़ में हमारी आवाज़ भी आ जाएगी, हम सीधे सीधे हमारी शक्ल भी आ जाएगी और हम किसी को वीडियो कॉलिंग करके आ, यह लगेगा कि हम कुछ कह रहे हैं, पैसे की मांग कर रहे हैं। सावधान हो जाइए, काफ़ी काम का यह वीडियो है, समझदारी से काम लेना है। अगर हम ही कभी ऐसे लगे कि तो दुबे जी हैं, कह रहे हैं मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey से, हेलो डीएम मौर्य, तो सीधे सीधे दिखेगा कि यार आवाज़ भी वही है, शकल भी वही है और दुबे जी किसी संकट में हैं, पैसे मांग रहे हैं, कहीं बुला रहे हैं, कहीं कुछ हो, कहेंगे कि हम कह देंगे हम यहाँ हैं, आ जाइए, गाड़ी भेज दीजिए, कोई ऐसे जो भी होगा तो आप फंस जाएंगे। एक अच्छा भला आदमी इनके जाल में फंस गया। और फिर इस तरह से जब उनकी लड़की मोनिका शर्मा से उन्होंने बताया कि चौहत्तर हज़ार रुपया हमने दे दिया है और पूरा अकाउंट हमारा खाली हो गया है और भी पैसा मांग रहा है, बेटी हमारा कोई कसूर नहीं है, हमने तो केवल देखा और बंद कर दिया। बेटी पढ़ी लिखी थी, उसने जान लिया पापा चिंता मत करिए, इस तरह का अपराध होता रहता है, पापा आप हमको बताएंगे, हमसे बताएंगे, आप सफाई दे रहे हैं, पापा हम जानते हैं, आप निश्चिंत रहिए, मैं आ रही हूँ। मोनिका आती हैं और फिर देखती हैं, पूरा सर्च करके उस नंबर पर कॉल करती हैं। पहले तो निकालती हैं वह, तो वह जो फोटो है वह प्रेम प्रकाश जी का है, जो प्रेम प्रकाश एक सीनियर I IPS अफसर रहे हैं। आ, उनका भी आ, चैनल है यूट्यूब पर, काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो करते हैं, कानून ला प्रेम प्रकाश के नाम से है। चलिए मैं उनका प्रमोशन भी कर देता हूँ थोड़ा सा। ला प्रेम प्रकाश के नाम से उनका है और वह अच्छा अच्छा वीडियो करते हैं, लोगों को बताते हैं। अब सेवानिवृत्त हो गए हैं तो मोनिका ने उनका फिगर निकाला, जिससे पता लगा यह प्रेम प्रकाश हैं, IPS हैं और यह प्रयागराज में कुछ महीने पहले इनकी तैनाती थी एडीजीपी प्रयागराज थे और यह सेवानिवृत्त हो चुके हैं। फिर उस नंबर पर जिस नंबर से फ़ोन आया था और जिस से वरिष्ठ नागरिक शर्मा जी से, अरविंद शर्मा से पैसे की मांग की गई थी, उस नंबर पर मोनिका ने फ़ोन किया और कहा कि हमारे पापा ने कौन सा अपराध किया है जिससे पैसे मांग रहे हो, कितना पैसा चाहिए और अपराध क्या है, कहाँ दर्ज किए हो और हो कौन तुम, कौन से IPS हो। तो जैसे ही मोनिका का फ़ोन जाता है और इस तरह के धारदार सवाल होते हैं, उधर से फ़ोन काट दिया जाता है। यह मामला artificial intelligence वाली तकनीक का है और इस प्रकार का जो fraud है आपको कभी भी फंसा सकता है और इस fraud में फंसने के बाद आप बहुत कुछ आपके साथ बहुत कुछ नादानी भी कर सकते हैं और सारा अकाउंट साफ भी हो सकता है, मृत्यु भी हो सकती है। तो इस मामले में पुलिस ने अपराध दर्ज किया है, पुलिस का भी सर चकरा रहा है इस तरह के अपराध में वो अन्वेषण करेंगे और जल्दी ही उनके गिरेबान तक पहुंचेंगे। फॉरेंसिक जांच और अन्य टेक्निकल तकनीकी और वह नंबर सर्विलांस पर लगाते हुए पुलिस, उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश की पुलिस जल्दी ही उस आरोपी अपराधी के गिरेबान तक पहुंचेगी। लेकिन आवश्यकता इस बात की है कि सावधान हो जाइए और इस तरह की यदि कॉल आते हैं बिना किसी अपरिचित व्यक्ति का आता है तो आप मत उठाइए और फिर अगर आता है तो तुरंत पुलिस को इसकी सूचना करिए। इसी में आपकी भलाई है, समाज की भलाई है और इसी से अपराध का उन्मूलन भी होगा। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, आदरपूर्वक हमारा प्रणाम स्वीकार करिए। ढेर सारी शुभकामनाएं।